नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक मैं हूँ आपके साथ रोहित सरदाना और योगी की अगनी परिक्षा है आज जी हाँ स्थानीय निकाय के चुनाव हैं उत्तर पुदेश में जिन के लिए वोटों की गिनती का काम इस समय चल रहा है आठ महीने पुरानी योगी सरकार के काम काज पर जनता की ये पहली मोहर होगी अगर बीजेपी को इसमें जीत मिलती है फिलाल तक जो रूजान और नतीजे आ रहे हैं उसके मताबिक नगर निगम चुनाव में बीजेपी की लेहर दिख रही है 16 में से 13 बीजेपी मेर उमीदवार आगे चल रहे हैं मतुरा में जहाब तक कॉंगरिस आगे चल रही थी वहाँ बीजेपी के मुकेश आरे आगे निकल गए हैं फिरोजाबाद में बीजेपी की नूतन राठोर आगे चल रही हैं कानपूर में बीजेपी की प्रमिला पांडे ये भी अपने निकटतम उम्मीदवार से आगे चल रही है गोरखपूर में बीजेपी के सीता राम जायसवाल मेर केंडिडेट आगे चल रहे है वारणसी में बीजेपी की मृदुला जायसवाल इस समय आगे चल रही है कुल मिलाकर ये तस्वीर है मेर के चुनाव के जो रुजहान आ रहे हैं उसमें 16 में से 13 सीटों पर अभी तक बीजेपी ने बढ़त बना लिया हाला कि आपको बता दे नतीजे नहीं है कुछ जगा पर नतीजे आए हैं वहाँ पर बीजेपी ने शुरुवाती बढ़त दिखाई हैं सुधान शुत्रवेदी हमारे साथ बीजेपी से हैं नदीम जावेद हमारे साथ कॉंग्रेस से हैं संजया गरवाल हमारे साथ समाजवादी पार्टी से हैं और साथ ही हमारे सहयोगी समवाद दाता अलग अलग जगों से लाइव अपडेट्स आपको दे रहे हैं घाजियाबाद से सहारनपूर से ग्रेटर नौड़ा से लेकिन उसके पहले जल्दी से कमेंट संजेगरवाल आप अभी अभी हमारे साथ च कुछ समय भी बाकी है और बाकी हमेशा देखा गया है कि स्थाइन नकाय के जो चुनाव है रूलिंग गवर्मेंट को उसका सबस्यादा लाब मिलता है और जो भारतिय अनुदा पार्टी ने जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में स्थाइन नकाय चुनाव को लड़ा है जिस समाजवादी पार्टी प्रत्यासी ने हमको कंप्लेन करके बताया कि साबकरी 7670 एवियो मसीने जो है वहाँ पर उनमें गड़बढ़िया पाई गई वोट जो है समाजवादी पार्टी को पढ़ रहा था और वो गिना जा रहा था उसमें परची निकल ले थी भारतिय निता पार्टी की तो इस तरीके की बहुत सी कंप्लेन पूरे उत्तर प्रदेश से आई हैं मैं तो यह कहूंगा चुनाव आयोग से कि यह जो वेस्था वरतमान में चल लई है इसकी काईदे से किसी जुडूसरी उसके किसी सीनियर जजज के दोरा इसकी जाज करने की आऊ सकता है क्योंकि यह जो लहर है यह लहर तो अब देखी रहे हैं आप हर जगे पूरे गुजरात में ही आज परिसान है भारती अंता पार्टी तो उत्तर प्रदेश में जो चुनाव है मैं समझता हूं बहुत निस्पत चुनाव नहीं हो पा रहा है बागी वार्ड लेविल पे चू क्या EVM में गड़बड़ी है? और अहम बात ये है कि हम लोग बहुत लंबे समय से दिल्ली विश्विद्य अले चात्रंग के चुनाव से लेके देश के विभिन विश्विद्य अलियों में या विदान सभा में लोग सभा में काम कर रहे हैं जो चुनावी तासीर होती है वो कहीं नहीं अंदाजा हो जात रहुल का कॉंबिनेशन जीज़ जाएगा ने गुजरात विधान सभा के चुनाव में भी था रोई जीज़ सर सुनिये ना एक सेकिंड सर अभी थोड़े दिन पहले चेहाट मेने पहले आप लोगों को स्मेल आ रही थी कि राहुल और अखिलेश जीज़ जाएगे गा नहीं आप लोगों को समेल आ रही थी तब कि नहीं आ रही थी यह दूर बोड़ा जाना देश हैगा यह बारती जंता पार्टी को लोगहीं नहीं कहते थे तो कहीं न कहीं अंदर बैठते हैं तो वो कहते हैं थे हम 500 से 200 सीटों के बीच में जीते हैंगे बारती जनता पार्टी के मैं तो पुर्ण लोगों की बात कर रहा हूँ तो मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ कि अगर जनादेश जो जमीन पर इसमल है जो हवा है जो खुश्बू है उस हिसाब से नहीं आ रही है तो ऐसा लोगों को लग रहा है पूरे देश में कि विश्वास है लोक तंतर पर विश्वास है इस विश्वास का जो संकट कड़ा हो रहा है इसकी जिम्मेदारी केंदर सरकार की है इस में हस्तक्चेप करने की जरूरत है और जरूर लोगों का विश्वास इस लोकतांतरीक विवस्था और प्रक्रिया में बना रहे इसलिए जो कुछ भी उत्तर प्रदेश में EVM में हुआ है उसकी पूरी इंक्वारी होनी ठीक सुधानचु जी आपका कॉमेंट जल्दी से को क्या हो गया है आप सुप्रीम कोर्ट तक पर उंगली उठा देते हैं जुडिशल किलिंग ऑफ अफजल हुई थी तो कभी आर्मी के ओपर क्वेशन उठा देते हैं तो कभी इंटेलिजन्स एजिंस के ओपर क्वेशन उठा देते हैं प्रोहिंग्या के मामले में आज एक ये अपने आप में बहुत दुर्भाग्य पूर्ण है नदीम जावेद जी मैं फिर इमानदारी से कहता हूँ कि अगर आपके राष्ट्री उपाद्यक्ष ने जाकर उस भीड का समर्थन किया था कि अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिल जिन्दा किसने कतल किया था उसको भारत के उच्चेतम ने आया ले दे सुप्रीम कोर्ट अफ इंडिया ने यानि आप उस पे उंगली उठा रहे थे तो कभी रोहिंग्या के मामले पे इंटेलिजेंस एजन्सी पे उंगली उठा रहे थे तो फिर कभी आपको लगने लगता है तो आप मीडिया क्यों भी करें लगते हैं कि साब ये तो भक्त मीडिया है तो भाईया मेरा मानना है आपकी स्थिती ये है कि बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोई जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा ना कोई दुनिया को देखने की बजाए आप अपने पैरों में जूते पहने तो जादा बहतर होगा तो काटों से बचने की संभावना दिखो आगे निकलाए है आज तक इस समय आपको सबसे तेज रूजान और नतीजे बता रहा है इसके अलावा आपको ये भी बता दें कई जगापर पारशद चुनाव के नतीजे आ चुके हैं वो भी आपको बताएंगे और इस पर चर्चा भी होगी कॉंग्रेस के नदीम जावेद हमारे साथ हैं सुदान शुत्रवेदी बीजे पी से हैं संजया गरवाल समाजवादी पार्टी से हैं तीनों से हम बात करेंगे सोला में से बारा कम से कम ऐसे मेयर चुनाव हैं जिसमें वोटो की गिंती में बीजेपी इस समय आगे चल रही है तीन में बीजेपी और एक में कॉंग्रेस इस समय आगे चल रही है संजया गरवाल समाजवादी पार्टी के हमारे साथ हैं संजया जी कुछ दिर पहले वरिश पत्रकार शरत प्रथान हमारे साथ थे से पार्टी के हक में लड़ाई लड़ते हैं। आज जो मेरा अपना मानना है कि उत्तर प्रदेष में किसी भी पार्डी से अगर कार करताओं को देखा जाए सबसे ज़्यादा युँवास सबसे ज्यादा अच्छे कार्करता समाजवाधी पार्टी के पास है लेकिन हमारे कारकरताओं को ग्रासूड लेविल पे मैं इसमें कहूंगा जो रिजट मैं देख रहा हूं आज अपने सामने हैं हमारी पार्टी के वरिस लोगों को मैं एक बार इसके बारे में आगाह करना चाहूंगा कि हम लोगों को अपने मूल संगधन जो हमारा जो grass route संग्ठन है उसके उपर बहुत अच्छे तरीके से काम करने के आव सकता है। हमारे पास member की संग्या बहुत ज़्यादा है, हमारे पास अच्छे कार करता हूँ की संग्या बहुत ज़्यादा है, समाजवादी party के जितने भी कार करता है, बड़ी पूरी मजबूती से चुनाव लड़ते हैं, लेकिन उसको विवस्तित का अगर कर दिया जाए, तो समाजवादी party उत्तर वुदेश की सबसे बड़ी party बनकर के उभरेगी, नदीम जावेद आपको लगता है, आप लोगों को भी ऐसी सोच के साथ आगे बढ़ने की जुरूत है, जैसा समाजवादी party सोच रही है, फिर मेन पांडे साब की बात चुनवाते हैं, जल्दी से. ने देखें, रोहिट जी, ये राजनीती में कौन सी चीज कब क्या असर डाल देगी और उसके नतीजे क्या हूंगे, मुझे एस्वरन है कि 2009 के लोगसवादी party के साथ एलाइंस की बात चली थी, वो एलाइंस हुआ नहीं, इसलिए कि समाजवादी party हमें seat'े कम दे रही थी, तो जितनी seat समाजवादी party उस समय हमारी दे रही थी, हम जब 2009 के लोगसवाद के चुनाव के नतीजे आये तो हम 2009 में 22 लोगसवाद की सीटे जीद गए थे, और उस डेटा के हिसाब से 97 विदान सभाद की सीटे जीद गए थे, तो मुझे लगता है कि राजनीतिक दल अपन और रहा अफजल गुरू का सवाल जिसकी उन्हों दे चर्चा की, मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ, कि अफजल गुरू को फांसी कांगरिस के शाशनकाल में दी गई थी, अफजल गुरू को जो लोग शहीद मानते हैं, उनके साथ मिलकर कश्मीर में आप सरकार चला रहे ह थरातल पर भारती जनता पार्टी कहां खड़ी है, तो भारती जनता पार्टी को जवाब देने की आवश्यक्ता है, राहुल गादी का सवाल रहा, राहुल गादी के पिता ने, राहुल गादी के दादी ने इस देश के लिए अपना खून बाया है, ठीक है, नदीम साब सम मैं खत्म हो गया है लेकिन मैं उम्मीद करता हूं मेहमान हमारे साथ बने रहेंगे लेदिस खबरों के लिए यूही देखते रहे है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले